जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल A1classes में। मैं मानस मिश्रा आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस video में पढ़ने वाले हम लोग जलप्रपात से रिलेटेड 15 क्वेश्चन का दोस्तों एक क्विज है। और दोस्तों video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके एग्जाम ऑफ व्यू। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों तो सबसे पहले मैं पढ़ लेता हूँ जलप्रपात होता क्या है दोस्तों। तो दोस्तों जलप्रपात जलप्रपात के बारे में पहले पढ़ लीजिए आप लोग, उसके बाद इसका क्विज आप करिएगा। तो हमारा पहला जलप्रपात है पहाड़ों की चट्टानों से। दोस्तों जो पहाड़ों की चट्टानों से गिरने वाली नदी या नालों को जलप्रपात कहते हैं। किसको कहते हैं जलप्रपात भाई? तो पहाड़ों की जो चट्टानों से गिरने वाली नदी होती है, ठीक है, उनको क्या कहते हैं? जलप्रपात कहते हैं। यदि गिरने वाली पानी की धारा पतली होती है तो उसे जलप्रपात कहा जाता है। और गिरने वाला पानी एक बहुत ही बड़ी धारा के रूप में काफ़ी ऊंचाई से गिरता है तो उसे महाजलप्रपात कहते हैं। पहाड़ों के ढलान से होकर गुजरने वाली पानी की धाराएं भी जलप्रपात होती हैं दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों जलप्रपात होता क्या है मैंने आपको बता दिया। आप इस पंद्रह क्वेश्चन का दोस्तों एक टेस्ट रखा है मैंने। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो बताइए भैया, आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है कि बताइए चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है। तो इस दोस्तों बताइए जल्दी से कमेंट करिए आंसर बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए भैया जल्दी से। तो चित्रकूट जलप्रपात कहाँ स्थित है दोस्तों? तो ये स्थित है आपका छत्तीसगढ़। कहाँ पर? छत्तीसगढ़। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? छत्तीसगढ़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। पायकारा जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो आपके लिए ऑप्शन है, पायकारा जलप्रपात कहाँ स्थित है दोस्तों? कमेंट करिए जल्दी से, जल्दी से कमेंट करिए दोस्तों, राइट आंसर क्या है आपका? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोग या गरसोप्पा, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात कहाँ स्थित है दोस्तों? तो जोग या गरसोप्पा जलप्रपात कहाँ स्थित है बताइए जल्दी से। तो ये दोस्तों आपका स्थित है कर्नाटक में। कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में। ठीक है, तो नेक्स्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी कर्नाटक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दूध सागर जलप्रपात कहाँ स्थित है? ठीक है, बताइए भाई, दूध सागर जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गोवा और कर्नाटक की सीमा पर। कहाँ पर? गोवा और कर्नाटक की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हुंडरू जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात दोस्तों आपका स्थित है झारखंड में। कहाँ पर? झारखंड राज्य में। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? बताइए, धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो आपके पास है फाइव सेकंड का टाइम, जल्दी से बताइए भाई, कमेंट करिए आंसर, कमेंट करिए जल्दी से। तो ये दोस्तों आपका ऑप्शन सही हो जाएगा आप मध्य प्रदेश। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा कि धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में है, तो ये मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट दोस्तों, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? तो शिव समुद्रम जलप्रपात दोस्तों नदी पर है, किस नदी पर? तो ये दोस्तों है आपका कावेरी नदी पर। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधार जलप्रपात किस नदी पर है? ठीक है, तो मधार जलप्रपात किस नदी पर है दोस्तों? बताइए जल्दी से आंसर कमेंट करिए दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, चंबल नदी पर। और दोस्तों video को लाइक जरूर करिए, क्योंकि एक आपका लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है, ठीक है, जिससे हमारे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी video लेके आऊँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जोग या जल जोग जलप्रपात को और किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? तो ये जाना जाता है इसको महात्मा गांधी, महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जोग जलप्रपात को जाना जाता है। दोस्तों video काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम ऑफ व्यू, तो अच्छे से पढ़िएगा इसको। नेक्स्ट है, गोकक जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? गोकक जलप्रपात किस राज्य में स्थित है दोस्तों? आपके पास ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु, ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार जलप्रपात किस नदी पर है? बिहार जलप्रपात किस नदी पर है दोस्तों? तो आपके लिए ऑप्शन है टोस नदी, नर्मदा नदी, महानदी, शरावती। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टोस नदी। क्या हो जाएगा? टोस नदी, ठीक है। नेक्स्ट है, जोग जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन है 250 मीटर, 100 मीटर, 200 मीटर और 253 मीटर। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 253 मीटर। क्या हो जाएगा? 253 मीटर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है आपका पायकरा जलप्रपात। हुंडरू, पायकरा, जोंग, धुआंधार, तो कौन सा? पायकरा जलप्रपात। नेक्स्ट है, कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर है? तो कपिल धारा जलप्रपात दोस्तों आपका स्थित है नर्मदा नर्मदा नदी पर। किस नदी पर? नर्मदा। तो ऑप्शन बी दोस्तों आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के नाम से जाना जाता है? इसके लिए आपके पास दोस्तों है फाइव सेकेंड और इसका आप जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में करिए। हम भी देखें दोस्तों कि आप लोग कितना आपका सही हो रहा है, ठीक है, जल्दी से बताइए भी। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चित्रकूट। कौन सा? चित्रकूट, ठीक है, कौन सा जलप्रपात? तो चित्रकूट।
ठीक है, जी हाँ दोस्तों, अब G S by Manas Mishra एवं आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं इस video के पीडीएफ पाने के लिए, और इसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। ठीक है दोस्तों, video काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट थी और आने वाले जितने भी हमारे वीडियोज होंगे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। ये है दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल, आप इसको सर्च कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।